Good morning everyone. This is your grammar notebook. Today I am going to explain you the use of is, am, are. I S is, A M am, A R E are. आज मैम आपको क्या सिखाने वाले हैं? Use of is, am, are. हम कोई भी सेंटेंस बनाते हैं तो उसमें इज, एम, आर हम लोग यूज करते हैं, है ना। पर आपको पता होना चाहिए कि इज किसके साथ लगता है, एम किसके साथ लगता है, ए आर ई आर किसके साथ लगता है। सो रेडी, मैम आपको सिखाएं? चलिए, द फर्स्ट वन इज, आप इसको रीड करो, आई एस इज। सबसे पहले मैम आपको क्या सिखाने वाले हैं? आई एस इज। हम इज किसके साथ यूज करते हैं? सोचो, we use is with singular. Singular क्या होता है? सिंगल मीन्स वन। जब हम एक के बारे में बात करते हैं तो हम इज यूज करते हैं। सिंपल। अपने माइंड में आपको क्या लाना है? जब भी मैम सिर्फ वन पर्सन के बारे में बात करेंगी, सिंगुलर चीज के बारे में बात करेंगी, तो what we will use? We use I S is. Okay, so when we are talking about only one thing, तो आपको क्या यूज करना है बच्चा? I S is. तो आई एस में ना मैं आपको कुछ वर्ड्स देती हूँ, ठीक है। तो इस वर्ड की हेल्प से आपको आइडिया हो जाएगा कि हमें इज कहाँ लगाना है। ओके, ये सिंपल एक क्लू है आपके लिए, ठीक है, एग्जाम्पल है। देखो इसको रीड करो, H E he. He means, he किसके लिए यूज होता है पहले आप ये सोचो, बॉय के लिए, है ना। जो मेल होते हैं ना, बॉय, अंकल, और कौन कौन होते हैं मेल, सोचो, किंग, ग्रैंडफादर, फादर, है ना। ही, ही मीन्स हम ही यूज करते हैं किसी भी मेल के लिए। ओके, तो अगर हम वन पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं, सिंगल के बारे में, तो हम क्या लगाएंगे? I S is. S H E she. She कौन होती है? शी हम किसके लिए यूज करते हैं? गर्ल के लिए, फीमेल के लिए। आपकी मम्मा क्या है? आपकी मम्मा वुमेन है ना, तो उनके लिए शी लगाएंगे। आपकी टीचर क्या है? आपकी टीचर भी तो फीमेल है, है ना, उनके लिए भी हम शी लगाएंगे। ओके, आपकी सिस्टर वो भी तो गर्ल है, उसके लिए शी लगाएंगे। क्लियर? तो अगर हम वन पर्सन के बारे में बात करेंगे शी के लिए, तो हम क्या लगाएंगे? I S is. वैसे ही same this, that, I T it, और कोई भी सिंगुलर नाउन कोई भी सिंपल आपको इसे इतना याद रखना है, जब भी मैम वन पर्सन के बारे में बात करेंगे, कोई भी सिंगल के बारे में बात करेंगे तो आपको क्या यूज़ करना है? I S is I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब मैम आपको कुछ सेंटेंसेस कराएँगे ना, उससे आपको और इजी समझ में आएगा। Okay second rule A M M अब सेकेंड यूज़ किसका है? एम का। जहाँ भी आपको आई नज़र आएगा, जहाँ भी आपको आई नज़र आएगा तो आपको क्या यूज़ कर देना है? ए एम एम आपने सेंटेंस सुना होगा ना, आप my self में आपने लिखा है I am Yojit Thakur. तो आई के साथ क्या लगाया है? A M M I am Ananya Sharma. तो आई के साथ क्या लगाया है? A M M clear I am Raghav. तो आपको क्या करना है? आई के साथ ए एम एम लगाना है। क्लियर आया आपको समझ में? मैम सेंटेंसेस कराएँगे तो आपको और इजीली समझ में आ जाएगा। चलिए next A R E R अब आर किस लिए यूज़ होता है? आर यूज़ होता है प्लूरल के लिए। Plural means more than one plural means बच्चा मोर देन वन ठीक है तो मैम ने आपको कुछ वर्ड्स दिए हैं। Like Y O U you you में भी आर लगता है। W E we we means हम। हम तो बहुत सारे लोग हो गए ना। We means तो प्लूरल मीन्स are हम क्या यूज़ करने वाले हैं? Are T H E Y they they होते हैं वे वे लोग, बहुत सारे लोग। तो क्या यूज़ करेंगे? A R E are simple T H E S E these आपको याद है? हमने this that use किया था। This that is use for singular thing है ना? और these those we use for plural things okay तो these those ये सब तो प्लूरल होते हैं, है ना? तो इन सब के साथ ए आर ई आर आता है। आपको ये ज़्यादा अच्छा कब समझ में आएगा? जब मैम आपको सेंटेंसेस कराएँगे ओके तो आज हम सिर्फ़ I S is का यूज़ सीखेंगे ओके सिंपल क्या है? I S is अगर हम सारे यूज़ एक साथ करेंगे तो हमें कुछ नहीं आ पाएगा ओके तो हम one by one daily one one use सीखते हैं। तो आज सबसे पहले सीखेंगे I S is is कहाँ लगाना है? मैम ने क्या बताया था? इज़ कहाँ लगाना है? सिंगुलर थिंग के साथ मीन्स जहाँ भी वन की बात हो रही है, उनके साथ हमें इज़ लगाना है। सो रेडी चलो पढ़ो। T H I S this M Y my N E W new C A R car this my new car अब कार कितनी है? देखो वन कार कितनी है? अगर इसके पीछे एस लगा होता तो बहुत सारी हो जाती है ना प्लूरल हो जाती। पर ये तो सी ए आर कार है सिंपल वन है। तो वन के लिए मैम क्या लगाएँगे? सोचो। वन के लिए मैम लगाएँगे I S is. This is my new car. क्योंकि कार के पीछे एस लगा होगा तो प्लूरल हो जाएँगे बहुत सारे, पर ये तो सिंगल है तो एक के बारे में बात हो रही है तो इज आएगा। अब देखो, ही ए गुड बॉय। अब कितने बॉय हैं? एक है, वन है, सिंगल के बारे में बात हो रही है। अगर एस लगता तो बहुत ज्यादा हो जाते, पर ये तो सिंगल है, वन है, तो वन के बारे में बात हो रही है तो आप क्या लगाओगे? सिंपल I S is. समझ में आया? एक बॉय के बारे में बात हो रही है। चलिए next, S H E she a girl. अब गर्ल कितनी, गर्ल क्या होती है? अगर एस लगा होता तो गर्ल्स बन जाती बहुत सारी, पर ये तो सिंपल गर्ल है, तो गर्ल तो एक के बारे में बात हो रही है। तो सुनीता मैडम ने क्या सिखाया है? अगर एक के बारे में बात होगी तो क्या आएगा? I S is. Simple. चलिए next, I T it a cap. अब देखो कैप के पीछे क्या एस लगा हुआ है? नो, तो क्या आएगा? एक के बारे में बात हो रही है तो चलो I S is लगा देते हैं। सिंपल है, जब हम वन के बारे में बात कर रहे हैं, सिंगुलर चीज के बारे में बात कर रहे हैं, सिंपल I S लगा दो। चलो, और मैम ने ये आपको आगे वाला भी तो सिखाया है, दिस, ही, she, it, कोई भी सिंगुलर चीज सबके साथ I S is आएगा। ओके, that a tree, अगर एस लगा होता तो बहुत सारे हो जाते, अगर सिंपल ट्री है तो वन है, तो वन के साथ क्या करने वाले हैं हम? I S is लगाने वाले हैं। सिंपल, इजी। चलिए, किटी ए कैट। किटी क्या है? किसी का नेम है, तो ये तो सिंगुलर है, एक, एक ही कैट के बारे में बात हो रही है, है ना, किटी। समझ में आया? किटी तो वन है, तो वन के बारे में बात हो रही है, तो क्या आएगा? सोचो, I S is, क्योंकि किटी वन है, वन कैट है। किटी का कैट का नाम क्या है? किटी, तो किटी वन है तो इज आएगा। R A J Raj, a doctor, Raj doctor है तो डॉक्टर वन है, और राज भी तो वन है, एक ही बॉय के बारे में तो बात हो रही है, एक ही लड़के के बारे में बात हो रही है, तो मैम क्या लगाएँगी? I S is, क्योंकि मैम ने तो स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि अगर मैम एक के बारे में बात करेंगी तो इज आएगा। सिंपल। चलो, the Apple red. अब एप्पल कितने हैं? बहुत सारे, बहुत सारे एप्पल्स हैं, एस लगा हुआ है? नो, एक ही तो एप्पल है, तो क्या करेंगे बच्चों? सोचो, अगर एक ही एप्पल है तो I S is.
I hope आपको ये एक्सरसाइज बहुत अच्छे से समझ में आ गई हो, है ना? बट एक ही बार पे प्रैक्टिस नहीं अच्छे से होगी, इसलिए सेंटेंसेस को रीड करो, समझो। This is very simple and easy concept for you. So class do practice. जहां भी सिंगुलर है आज आप सिंगल की प्रैक्टिस करो, ठीक है? सिंगुलर जो चीज़ है, जो भी सिंगुलर पर थिंग है, हम उसमें I S is लगाने वाले हैं। ओके बच्चा? And this is very simple sentences, आप इसको रीड भी कर सकते हो, है ना? So do practice. Take care everyone.